Hello friends, welcome back again in Technical Gyan. First technical Gyan में आज बात करेंगे bus coupler के बारे में कि bus coupler electrical power system में कहाँ, डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में कहाँ यूज किया जाता है और क्यों यूज किया जाता है। तो मैं सबसे पहले आपको बताता हूँ कि bus coupler का जो काम है या bus coupler किसे कहते हैं। बस मीन्स होती है बस बार, जो इलेक्ट्रिकल की बस बार। कपलर मीन्स होता है कपल करना, जोड़ना दो पॉइंटों को, तो उसी को कहते हैं bus coupler. मीन्स कोई भी इलेक्ट्रिकल सोर्स है, दो पॉइंटों को पावर सप्लाई पहुँचाना, उसी का काम है bus coupler. यूजुअली ये यूज कहाँ होता है फ्रेंड्स, मैं बताता हूँ। लो टेंशन हो या हाई टेंशन, दो इनकमर जहाँ होते हैं उनके बीच में bus coupler का यूज किया जाता है। होता क्या है कि जब भी कभी एक सोर्स पे पावर रिसीव होती है, अगर उसे हम आगे नेक्स्ट बस बार को चार्ज करना हो तो हम बस बार को चार्ज करके आगे पूरी एल टी पैनल को, पूरी बस बार को चार्ज कर सकते हैं। इसीलिए क्या होता है, bus coupler को चार्ज किया जाता है और यूज किया जाता है इलेक्ट्रिकल power system में। अब सपोज हमने एक डायग्राम यहाँ लिया है, उस डायग्राम में हमने ये इंडिकेट किया है bus section one, bus section two और बीच में हमने एक bus coupler दिया है जिसमें फीडर नंबर वन और फीडर नंबर टू। अब सपोज हमने बस सेक्शन एक पे हमारा कोई ए सी बी लगा है और बस सेक्शन टू पे कोई ए सी बी ब्रेकर लगा हुआ है। जब हमारे दोनों ए सी बी ब्रेकर पर पावर आ रही है, अब हम क्या करेंगे, सपोज हमें ए सी बी ब्रेकर एक से हमें चार्ज करना है पूरे एल टी पैनल को, तो हमें बस सेक्शन वन को ऑन करना पड़ेगा। तो पावर क्या होगी, हमारे bus coupler की इनपुट तक आ जाएगी। अब हम जैसे ही इस bus coupler को ऑन करेंगे तो जो पावर है पूरी एल टी पैनल को, पूरी बस बार को चार्ज कर देगी, जिससे कि क्या है, हमारा काम हो जाएगा एक ही फीडर के थ्रू। सपोज हमें क्या होगा, ट्रांसफार्मर नंबर वन की तरफ से हमने अभी चार्ज किया है, अब हमें क्या करना है, ट्रांसफार्मर नंबर टू की तरफ से पावर को चार्ज करना है, तो हमें ट्रांसफार्मर नंबर टू के ए सी बी ब्रेकर को ऑन करना पड़ेगा, फिर bus coupler को ऑन करना पड़ेगा। ये क्या करेगा, ट्रांसफार्मर नंबर वन का जो सेक्शन है, सेक्शन वन है, उसकी एल टी को भी चार्ज कर देगा। तो इस तरह से आप ये देखेंगे bus coupler दो सोर्सों को जोड़ भी रहा है और उसे तोड़ भी रहा है। तो bus coupler का यही काम है कि जहाँ भी सोर्स उसको रिसीव होती है दोनों साइड से, तो एक साइड की पावर को यूज करके खुद वो ऑन हो जाएगा और नेक्स्ट क्या होगी, आपकी बस बार चार्ज हो जाएगी। तो bus coupler का जो रोल और रिस्पॉन्सिबिलिटी है सिर्फ यही है कि दो सोर्सों को जोड़ना या तोड़ने, इसी का काम है bus coupler का। अब bus coupler किस टाइप का होता है, bus coupler भी यूजुअली एक ए सी बी ब्रेकर होता है, या एस टी पे हो तो वी सी बी होगा, एल टी पे होगा, लो टेंशन पे होगा तो ए सी बी ब्रेकर होगा। तो जैसे नॉर्मली आपके एयर circuit breaker होते हैं, वैसे ही bus coupler भी एक ब्रेकर है। इस तरह एक एयर circuit breaker use किया था bus coupler में। बस उसकी जो बस का डिजाइन होता है वो दोनों साइड के जो भी हमारे इनकमर के ट्रांसफार्मर होते हैं उनमें इंटरलिंक होता है, सो that कि जब भी हम आउटपुट पावर दें तो दोनों डायरेक्शन में पावर का डिस्ट्रीब्यूशन हो सके और हमारी एल टी पूरी तरीके से कम्प्लीटली चार्ज हो सके। तो हो आपसे कोई पूछता है कि bus coupler क्या है, तो आप इजीली बता सकते हैं bus coupler भी एक तरीके का हमारा एयर circuit breaker है, जो क्या करता है, दो सोर्सों को जोड़ता है और उसको तोड़ने का काम करता है। होपफुली आपको ये समझ में क्लियर ये आया होगा और क्लियर हुआ होगा कि bus coupler क्या है और कैसे काम करता है।